अस्सलाम वालेकुम, welcome welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे Kashmiri Hokh Haakh। बहुत ही टेस्टी बनता है, बनाने में भी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। इस वीडियो में हमने आपके साथ पूरा प्रोसेस शेयर किया है, आप कैसे हाक को साफ़ करेंगे, आप उसको कैसे बॉईल करेंगे, फिर कैसे पकाएंगे, पूरा प्रोसेस डिटेल में एक्सप्लेन किया है, इसलिए पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। यहाँ पर हमने सूखा साग लिया है, आपको किसी भी मार्केट से इजीली मिल जाएगा। इसके बाद हम इसको साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद हम इसको बॉईल करेंगे। उसके लिए हम एक बर्तन में पानी लेंगे, फिर जब इसको उबाल आएगी उसके बाद हम इसमें hokh haakh शामिल करेंगे। यहाँ पर पानी को उबाल आ गई है, अब हम इसमें सूखा साग शामिल करेंगे। आपको ध्यान रखना है, आपको साग को गर्म पानी में ही डालना है, ठंडे पानी में ना डालें। इसके बाद आपको इसको एक दो उबाल लानी है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। इसको सॉफ्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए अगर आप hokh haakh बना रहे हैं, मैं आपको सजेस्ट करूँ कि ये स्टेप आप रात में ही करके रखें ताकि नेक्स्ट डे आपको कम टाइम लगे बनाने में। जो ही ये उबल रहा होगा हम इसमें छोटी चम्मच बेकिंग सोडा शामिल करेंगे, जिसको कश्मीरी में फुल बोलते हैं। बेकिंग सोडा शामिल करने से जो सूखा साग है वो जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा और इसका जो ग्रीन कलर है वो भी बरकरार रहेगा। एक दो उबाल आने के बाद हम साग को चेक करेंगे सॉफ्ट हुआ है कि नहीं। इसके लिए हम एक टुकड़े को मैश करेंगे। यहाँ पर साग अच्छे से मैश हो रहा है, इसका मतलब ये सॉफ्ट हो गया है। अब हम चलते हैं इसको धोने के प्रोसेस में। जिस पानी में हमने उबाला था हम उस पानी को डिस्कार्ड करेंगे और साग को खुले पानी के नीचे धो लेंगे। आपको साग को अच्छे से धो लेना है ताकि जो भी डस्ट चढ़ा था इसको सुखाने के टाइम वो सारा साफ़ हो जाए। यहाँ पर हमने साग को अच्छे से धो लिया है, आप चेक कर सकते हैं इसका ग्रीन कलर बरकरार है। इसके बाद हम इसको दो हथेलियों में लेंगे, फिर हल्का सा प्रेस करेंगे ताकि इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। इसी तरीके से आपको सारे साग का पानी निकाल लेना है, फिर जाकर हम इसका पेस्ट बनाएंगे। यहाँ तक हमने सारा साग रेडी कर लिया है, अब जाकर हम इसका पेस्ट बनाएंगे। यहाँ पर हमारा पेस्ट रेडी हो गया है, अब जाकर हम इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में मस्टर्ड ऑयल लेंगे, फिर जाकर जो ही इसका धुआं निकल जाएगा इसमें हम एक प्याज शामिल करेंगे। हमें प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, जो ही इसका कलर चेंज हो जाएगा उस टाइम हम इसमें लहसुन शामिल करेंगे। लहसुन काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है सूखी सब्ज़ी के लिए। आप अगर चाहे काफ़ी लहसुन भी शामिल कर सकते हैं, क्योंकि इससे जो सूखी सब्ज़ी है उसका जायका बढ़ जाता है।
प्याज और लहसुन को हल्का सा फ्राई करने के बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच ज़ीरा शामिल करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें साग का पेस्ट शामिल करेंगे जो हमने बनाया था। इसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। हमें इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का सा ही हमें इसको फ्राई करना है। हमें इसको रोस्ट नहीं करना है, हल्का सा ही फ्राई करना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। एक दो मिनट फ्राई करने के बाद हम इसमें मसाले शामिल करेंगे। मसालों में हम शामिल करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चम्मच सौंफ पाउडर। इसके बाद हम साग और सारे मसालों को एक साथ मिक्स करेंगे, फिर पाँच छः मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि मसालों का जायका साग में चला जाए। पाँच छः मिनट भूनने के बाद हम इसमें पानी शामिल करेंगे। हमें इसमें एक गिलास पानी शामिल करना है, इससे ज़्यादा नहीं। इस टाइम पर आप इसमें नमक शामिल कर दें अपने टेस्ट के हिसाब से। हमने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच नमक शामिल किया है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज का पेस्ट, इससे इसका जायका अलग ही लेवल पे चला जाता है। साथ में हम डालेंगे कसूरी मेथी, इससे भी इसका टेस्ट बहुत एनहांस होता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
यूजुअली जो भी सूखी सब्ज़ी होती है उसमें खड़े मसाले अच्छे नहीं लगते हैं। अगर आप स्टिल डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें कुछ भी शामिल नहीं करेंगे। लिड कवर करके इसको कुछ मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थिक हो जाएगी। दो चार मिनट के बाद हम इसका लिड उठाएंगे। देखिए कितना उबल रहा है, कितना अच्छा लग रहा है, कितना टेस्ट में भी ज़बरदस्त होगा। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हमने इसमें चिकन शामिल किया है। जिस तरीके से हम नॉर्मली चिकन को फ्राई करते हैं उसी तरीके से हमने यहाँ पर चिकन को फ्राई किया है। इसके बाद हम इसको सूखे साग में शामिल कर देंगे। चिकन शामिल करने के बाद हमें चिकन और साग को तब तक पकाना है जब तक कि साग अच्छे से ना पके और साग तेल छोड़ना स्टार्ट ना करे। हमें तब तक साग और चिकन को पकाना है। साग और चिकन का टेस्ट तब आएगा जब आप इन दोनों को साथ में अच्छे से पकाएंगे। यहाँ पर हमारा यमी चिकन और सूखा साग hokh haakh रेडी हो गया है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा, आपकी फैमिली को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप चाहे तो साग को एज इट इज़ बना सकते हैं या चिकन के बदले मटन शामिल कर सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगेगा आप वो इसमें शामिल कर दें। ट्रस्ट में ये काफ़ी जायकेदार होता है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए अगर आपने नहीं बनाया है कभी। बनाने के बाद मुझे ज़रूर टैग करिएगा अपनी स्टोरीज़ पे, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।